हिमाचल में जैसे जैसे चुनाव की तारीखें नजदीक आ रही हैं वैसे वैसे चुनाव प्रचार और भी अब तेज होते जा रहा है। हिमाचल में 12 नवंबर को वोट डाले जाएंगे और उससे पहले कांग्रेस ने सत्ता में वापसी के लिए तमाम तैयारियां तेज कर दी हैं। कांग्रेस नेता Alka Lamba भी हिमाचल के दौरे पर हैं। उनसे बात की न्यूज़ इंडिया की संवाददाता निदा अहमद ने। सुनिए आप।
और इस वक्त मंडी में हम मौजूद हैं और हमारे साथ congress party का जाना माना चेहरा जो आपको हर जगह नजर आएगा। कहते हैं कि जब भी congress party पर कोई भी आफत आती है, कोई भी मुसीबत आती है, तो ये चेहरा ऐसा है जो सबसे पहले वहां पर पहुंच जाता है। जी हाँ, हम बात करें Alka Lamba जी की जो यहाँ पर मौजूद है और अब हिमाचल वासियों को वो समझा रही है कि आखिर उनके आने वाले वक्त में उनके भविष्य के लिए कैसे congress party जो है वो बेहतर कर सकती है। बहुत बहुत स्वागत है आपका Alka Lamba जी न्यूज़ इंडिया पर।
मैं आपका धन्यवाद करती हूँ।
क्या देख रही हैं आप, क्या लग रहा है आपके इस बार कांग्रेस जो है, क्योंकि जो अभी तक रिवाज यहाँ का रहा है, हालांकि बीजेपी रिवाज को अब कहीं और डाइवर्ट कर रही है, क्या लग रहा है कि उसी रिवाज के तहत ही सरकार आ रही है कांग्रेस की?
देखिए, भाजपा ने नारा दिया है रिवाज बदलेंगे, लेकिन ये भाजपा तय नहीं करेगी ना कांग्रेस, हिमाचल तय करेगा। और हिमाचल तय कर चुका है कि रिवाज नहीं सरकार बदलनी है। डबल इंजन की सरकार ने धोखा किया, किसके साथ? सरकारी कर्मचारियों के साथ धोखा किया, धोखा ही नहीं अपमान किया उनका जयराम ठाकुर जी ने। कांग्रेस क्या कर रही है? पहले सरकार बनते ही पहले 10 दिन में पहली कैबिनेट मीटिंग में ओपीएस लागू करेंगे। राजस्थान छत्तीसगढ़ की तर्ज पर पेंशनों का हक सम्मान उनका है, उन्हें मिलेगा। दूसरा, हर गृहिणी आज त्रस्त है कि आज सब्सिडी बंद हो गई घरेलू गैस के सिलेंडर पर, सिलेंडर का दाम 1150 रुपए पहुंच गया। हम क्या करेंगे? हम 1500 रुपए आर्थिक मदद पहली तारीख से हर 18 से 60 साल की महिला को आर्थिक तौर पर 1500 रुपए की मदद करेंगे। इन्होंने कहा 125 यूनिट, ये सरकार कहती है हम दे रहे हैं, लोगों को मालूम है मिनिमम 200 यूनिट तो इनका इस्तेमाल होता है, इसलिए मुफ्त का लाभ फ्री का नहीं बिजली पर। हमने उसको 300 यूनिट किया कि 300 यूनिट तक अगर गांव और शहर कोई भी इस्तेमाल करता है बिजली का, उसका दाम नहीं देना पड़ेगा। 1 लाख के करीब सरकारी पक्की नौकरी के पेंशन वाले पद खाली पड़े हुए हैं, ये सरकार बेरोजगार 10 लाख छोड़कर जा रही है। हमारा ये है कि सरकार में आते ही पहले एक साल में ही सरकारी पक्की नौकरी के जो पद खाली पड़े हुए हैं उन्हें हम भरने का काम करेंगे। हमारा वायदा है कि जो किसान और सेब का बागवानी कर रहा है उसका जो शोषण पूंजीपति मित्रों के हाथों हो रहा है, 30 और 60 रुपए किलो सेब बिक रहा है और बाहर हिमाचल के बाहर वो 500-600 रुपए किलो बिक रहा है। हम उचित दाम दिलवाएंगे और दाम कितना होगा ये पूंजीपति मित्र नहीं, सेब का बागवान किसान तय करेगा।
मतलब बीजेपी जो ये कह रही है कि मोदी फैक्टर बीजेपी के लिए कहा जाता है कि वो काम करेगा, लेकिन इस बार congress party जो मुद्दे गिना रही है, जो लेकर के चल रही है, तो मुद्दे काम करेंगे, इस बार कोई फैक्टर काम नहीं करेगा।
कोई फैक्टर काम नहीं करेगा। बीजेपी की पूरी कोशिश है कि जयराम ठाकुर जी का चेहरा हटाइए, प्रधानमंत्री जी का चेहरा लाइए, हिमाचल के मुद्दों को हटा दीजिए, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर चुनाव करा दीजिए। मैं चुनौती देती हूँ, मैंने देखा होर्डिंग प्रधानमंत्री जी की फोटो और 370 पे वोट हिमाचल पे मांग रहे हैं। दम हो तो जम्मू कश्मीर में लोकतंत्र की बहाली करिए, राष्ट्रपति शासन हटाइए। आपने क्या किया, लद्दाख, जम्मू और कश्मीर के तीन टुकड़े कर दिया, आपने बांट दिया, आपने वहां पर लोकतांत्रिक सरकार को हटाकर राष्ट्रपति शासन लगा दिया, आपने जम्मू और कश्मीर पूर्ण राज्य को केंद्र शासित बना दिया। आज चुनाव नहीं हो रहे, 370 पे अगर आपको वोट मांगना है वहां करिए, हिमाचल में मांगेंगे तो मुझे खुशी है हिमाचल के लोग पूछते हैं हमारे कश्मीरी पंडित भाई बहन आज भी क्यों मारे जा रहे हैं, ये पूछेंगे आज। करवाइए अगर अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय मुद्दों पर चुनाव कराना है। पर हिमाचल तय कर चुका है, ये देश का नहीं, देश का चुनाव 24 में आएगा, ये 22 का हिमाचल का चुनाव है। हिमाचल की चार दीवारी में लड़ा जाएगा, हिमाचल की चार दीवारी के मुद्दों पर लड़ा जाएगा, जिनको उठाने के लिए कल 31 अक्टूबर शहादत दिवस है। श्रीमती इंदिरा गांधी जी को इसी 31 अक्टूबर कल के दिन 40 गोलियों से छन्नी कर दिया गया था। ये वो एक साल पुरानी पार्टी है जिसमें त्याग और बलिदान देखने को मिलेगा। उसी मैदान में हमारी प्रियंका गांधी जी कल आ रही हैं एक बड़ी जनसभा को, सोलन के ठोडो ग्राउंड में सभा आपने देखी। कांग्रेस भाजपा का नारा कांग्रेस मुक्त भारत, बेहतर होता कांग्रेस मुक्त करने से, विपक्ष मुक्त करने से, लोकतंत्र की हत्या करने से देश को कुछ नहीं मिल रहा। बेहतर होता बेरोजगारी मुक्त, महंगाई मुक्त, भ्रष्टाचार मुक्त का नारा देते तो शायद कुछ हासिल हो जाता, लेकिन आज उसी में भाजपा लिप्त है पूरी तरीके से। अब मोदी जी भी भाजपा के इस जयराम ठाकुर जी के डूबते हुए जहाज को कोई नहीं बचा सकता। हिमाचल में तीन महीने से हूं, चप्पा चप्पा छान मारे, लोगों से मिल रही हूं, लोग पूरी तरह मन बना चुके हैं कि अब भाजपा की डबल इंजन की सरकार नहीं चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो Alka Lamba जी थी हमारे साथ, जो साफ साफ ये कह रही हैं कि यहाँ की जो जनता है, यहाँ की जो आवाम है हिमाचल के मंडी की, वो अब साफ ये कह चुकी है कि डबल इंजन की सरकार हमें अब नहीं चाहिए और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस की सरकार आएगी। मैं निदा अहमद, कैमरामैन शिव कुमार के साथ हिमाचल के मंडी से न्यूज़ इंडिया।